उधारी वापस लेने के लिए मोहन धूप में पसीना बहा रहा है, पर सिर्फ तारीख पे तारीख पा रहा है और एसी में बैठा रोहन पैसे ऑनलाइन पा रहा है। कैसे? खाता बुक, डिजिटल इंडिया का डिजिटल खाता, मुफ्त, सुरक्षित और आसान।
नमस्कार, मैं हूं Saurabh Dwivedi. आप देखना शुरू कर चुके हैं The Lallantop Show. ये शो स्टूडियो से नहीं है, जमीन से है। जमीन जंतर मंतर की है। नक्शे पर नई दिल्ली, देश की राजधानी, जहां पर सबसे बड़ा विरोध प्रदर्शन हो रहा है नरेंद्र मोदी सरकार के पारित किए सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट के विरोध में। प्रदर्शन की खबरें देश भर से आ रही हैं, उन सब के बारे में आपको सिलसिलेवार ढंग से बताएंगे, लेकिन सबसे पहले सुर्खियां। पहली सुर्खी निर्भया केस से जुड़ी हुई है। निर्भया केस में सजा पाया पवन गुप्ता। इसने कोर्ट में दरख्वास्त दी थी कि मैं घटना के वक्त नाबालिग था, मेरी हड्डियों की जांच कराई जाए और मुझे कानूनी मोहलत और रियायत दी जाए। कोर्ट ने इसे समय की बर्बादी माना, उसकी सब दलीलों को खारिज कर दिया। 24 जनवरी की तारीख दी गई थी पहले इस मामले की सुनवाई के लिए, लेकिन निर्भया के वकील की सुनवाई और दलीलों के बाद कोर्ट ने इस पर आज ही विचार किया। इसके अलावा जो निर्भया केस में गैंगरेप के अभियुक्त हैं, जिनको सजा मिल चुकी है, उनके जो वकील हैं एपी सिंह, उनके ऊपर कोर्ट ने समय बर्बाद करने की बात कह के 25,000 रुपए का जुर्माना लगाया है। दूसरी सुर्खी जामिया हिंसा से जुड़ी हुई है। दिल्ली हाई कोर्ट में कई याचिकाएं लगी हुई थी जिन पर आज सुनवाई हुई और केंद्र सरकार और दिल्ली पुलिस को नोटिस जारी किए गए, उनको हलफनामा दाखिल करने के लिए कहा गया है। अगली सुनवाई की तारीख 4 जनवरी की तय की गई है। अगर आप तारीख में दाखिल होंगे तो 19 दिसंबर आपको राम प्रसाद बिस्मिल और अशफाक उल्लाह खां की शहादत का दिन नजर आएगा। अगर आप तारीख को बिल्कुल आज पर लेकर खड़े हो जाएंगे तो 19 दिसंबर 2019 आपको सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट पर देश भर में हो रहे विरोध प्रदर्शनों की तारीख सा नजर आएगा। बेंगलुरु में मशहूर इतिहासकार रामचंद्र गुहा को गिरफ्त में लिया गया। दिल्ली में कई राजनेताओं को गिरफ्त में लिया गया, जिसमें योगेंद्र यादव भी थे। इसके अलावा देश भर से प्रदर्शन की खबरें आई। संभल और लखनऊ से आगजनी की खबरें आई और दिल्ली से खबरें आई यातायात के रोके जाने की, मेट्रो के रोके जाने की और टेलीफोन सर्विसेज की, मोबाइल ऑपरेटिंग सर्विसेज के रोके जाने की, ताकि हिंसा न फैले। ये सरकार का तर्क है और प्रदर्शनकारियों का तर्क है कि हमारा संदेश ना फैले। लल्लनटॉप की टीम आज जमीन पर थी। एक जमीन Mumbai की भी है, जहां पर अगस्त क्रांति मैदान में प्रदर्शन के लिए कई चर्चित लोग भी जुटे थे, उन पर भी इल्जाम लगाए जा रहे थे। हम वहां की भी तस्वीरें दिखा सकते हैं, हम आपको नाम भी गिना सकते हैं कि कौन कौन से एक्टर पहुंचे। लेकिन जो प्रदर्शन कर रहे हैं उनके मुताबिक ये खास लोगों की लड़ाई नहीं है, आम लोगों की लड़ाई है, इसलिए नाम गिनाने से बचते हैं और जंतर मंतर के नज़ारे दिखाते हैं।
Jantar Mantar से पहला नज़ारा, हमें एक सीए मिले, उन्होंने कहा कि इस कानून के लीगल और सोशल एस्पेक्ट पर तो खूब बात हो रही है, लेकिन इसके फाइनेंशियल एक्ट पर भी बात होनी चाहिए, क्योंकि जीएसटी का जो ख्वाब दिखाया गया था कि इतना टैक्स आएगा उतना टैक्स आएगा, वो तो आ नहीं रहा और ये वजन दोहरा कर देगा देश की अर्थव्यवस्था की पीठ को। सुनिए सीए साहब के तर्क।
जब गवर्नमेंट ने जीएसटी लेके आए है ना, तो कंकरेंट लिस्ट के अंदर लेके आए, तो गवर्नमेंट का एस्टीमेट था कि हर महीने हम 1 लाख से लेकर 1,20,000 करोड़ तक का कलेक्शन कर लेंगे। एक्चुअल नंबर जो आपके जीएसटी के कलेक्शन के आ रहे हैं वो 95,000, 94,000, 96,000, 97,000 करोड़। अभी जो लास्ट मंथ में कलेक्शन ऊपर गया है, जिसके लिए गवर्नमेंट ने छाती पीटनी शुरू कर दी कि press chest thumping that we have done it, that is because of input credit rules change.
Input एक्सप्लेन।
Credit rules change. अब आपको क्या है, इसका मतलब क्या होता है कि लेट से आप अगर 100 रुपये का माल बेचते हैं, खरीदते हैं पहले आप, तो 100 रुपये के ऊपर आप एक जीएसटी पे करते हैं 18 रुपये का। अब लेट से वो आपने 100 रुपये का माल 150 रुपये में बेच दिया, तो 18% पे जीएसटी कितना होगा, 27 रुपये। तो अब हम क्या करते हैं, 27 में से जो हमने परचेज पे पे किया टैक्स उसको माइनस कर देते हैं और एडिशनल 9 रुपये हम गवर्नमेंट को और जमा करा देते हैं। तो 18 पहले वाले स्टेज पे चला गया, अगला 9 रुपये अगले स्टेज पे चला गया। अब दिक्कत यहाँ पर यह है कि अगर गवर्नमेंट उस 18 के ऊपर रेस्ट्रिक्शन लगा दे कि कितना इनपुट क्रेडिट आपको अलाउ होगा, और अगर रेस्ट्रिक्शन लगा के बोले कि जी 10 रुपये ही होगा सिर्फ, अब अगले वाले बंदे को क्या करना पड़ेगा, पहले 9 पे कर रहा था वो, क्योंकि 18 पहले पे कर चुका था, अब वो बोलेगा कि 9 में से सिर्फ 15 मिलेगा आपको, 18 में से सिर्फ 15 मिलेगा, तो 3 रुपये तो आपको वो वाला देना है, प्लस 9 और देना है। तो इस चक्कर में आपका जो जीएसटी का कलेक्शन है 1,06,000 करोड़ का नेक्स्ट लास्ट मंथ में, that is because of that only, नवंबर में।
नवंबर में जंतर मंतर में प्रदर्शन के दौरान एक चीज नजर आई, कई वॉलंटियर्स थे जो पानी की बॉटल्स बांट रहे थे या खाने की सामग्री बांट रहे थे, और जब बांट रहे थे तो आपसे ये नहीं पूछ रहे थे कि आप यहाँ क्यों आए हैं या आपको दें या ना दें। ऐसे ही तीन लड़कियों से हमारी मुलाकात हुई, हमने उनसे पूछा कि आप कहीं की स्टूडेंट हैं क्या, आप यहाँ पर क्यों आई हैं? वो तीनों पढ़ाई पूरी कर चुकी हैं, देश के एक शीर्ष संस्थान से पढ़ाई पूरी कर चुकी हैं, लेकिन उनकी कुछ चिंताएं हैं जो उन्हें जंतर मंतर खींच लाई। आप सुनिए फैशन डिजाइनिंग से जुड़ी इन तीन वर्किंग प्रोफेशनल्स की क्या है कहानी, क्या है तर्क।
Humanity at large. No kind of discrimination, no kind of atrocity or harm to innocent people is fair.
And as fashion designers, the side of fashion that people don't see is that we work with a lot of karigars, we work with a lot of grassroots people, and probably they do not have the opportunity and privilege to come here and protest, but then we do. So I think it's also our duty to speak for those people who haven't had the voice.
एक बात बताइए, जब मैं यहाँ आ रहा था तो अखबार में इश्तेहार, एक ऐड देख रहा था जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने पब्लिश किया है, जिसमें वो ये कह रहे हैं और नरेंद्र मोदी और अमित शाह अलग अलग प्लेटफॉर्म पे कह रहे हैं कि बहुत कंफ्यूजन फैलाया जा रहा है, जो इस देश के नागरिक हैं उन्हें डरने की जरूरत नहीं है। What do you think about that?
I think they are the ones spreading confusion first of all. There is no confusion right here where we are very clear about what we want.
What do you want?
We want peace. We want peace for everyone and we want everybody to be treated as a human. There's nothing like Hindu, Muslim, Christian. Rules should be the same for everyone.
Have you read the Citizenship Amendment Act?
Yes, I have.
What's your take on that? कहाँ problematic लग रहा है आपको?
Well, the combination of Citizenship Amendment Act and the NRC, that's the problem. That's what's going to weed out people based on the religion. And people are not looking at it like that. They are thinking it's just CAA, but it's also NRC.
Jantar Mantar पर हमें अलीगढ़ से आए एक बुजुर्ग मिले। इस पूरी बहस में बार बार शरणार्थियों की बात हो रही है। सरकार की तरफ से बार बार जो धार्मिक रूप से प्रताड़ित हैं और अपने देश छोड़ने को मजबूर हैं, उनका हवाला दिया जा रहा है। अलीगढ़ से आए इन बुजुर्ग ने अपने परिवार की कहानी सुनाई और कुछ सवाल पूछे।
शरणार्थी कोई बहुत अच्छा शब्द नहीं है, आप रहमो करम पे जिंदा हैं। तो वो मतलब हम केवल एक माहौल बना रहे हैं कि ये अलग हैं वो अलग हैं। एक तो वो लोगों को बांटने का, और इस तरह के जो शब्द हैं वो मुझे लगता है सरकार जो इस्तेमाल कर रही है, पता नहीं वो जाने,
तो आप कह रहे हैं कि शरणार्थी शब्द का इस्तेमाल थोड़ी कम जिम्मेदारी के साथ ये सरकार कर रही है।
बहुत कम जिम्मेदारी के साथ। और वो एक उनकी पूरी एक साजिश है कि इस बहाने से लोग बट जाएं। और ये पूरा इसका गणित तो लोगों को समझ में आना शुरू हो गया कि असम में जो एनआरसी हुई थी वो 14-5 लाख का जो चक्कर था, तो इतनी बड़ी संख्या को अलग नहीं कर सकते सोच के ये लोग चले थे मुसलमान ज़्यादा होंगे, निकले आए हिंदू, तो उस वजह से ये सब इशू।
देश है, देश के प्रधानमंत्री हैं, उनका नाम नरेंद्र मोदी है और उनके पास एक हुनर है कि वो कपड़े देखकर पहचान जाते हैं और इसलिए जबलपुर से एक व्यक्ति अपने कपड़े उतारकर इस प्रदर्शन में पहुंचा और उसने नरेंद्र मोदी से कुछ सवाल पूछे।
काफी ठंड है, आपने कपड़े क्यों नहीं पहने?
सर, जब देश का प्रधानमंत्री देश के नागरिकों को कपड़े से जज करने लग जाए और बोले कि कपड़े, कुछ खास कपड़ों में उग्रवादी प्रकार के लोग देखे जा रहे हैं, या एक कपड़े से, टोपी से जब देश का प्रधानमंत्री नागरिकों को पहचानने लग जाए, तो मैंने आज अपने कपड़े उतार दिए हैं कि मोदी जी आज आप मुझे पहचान लीजिए और बताइए कि अब मैं कौन हूँ, मैं उग्रवादी हूँ, देशद्रोही हूँ या इस देश का नागरिक हूँ, मैं कौन हूँ आप बता दीजिए। मैं आपको दिखा सकता हूँ, ये देखिए देश की जनता बिना कपड़ों के है आज रोडों पे, सड़कों पे। मैं क्यों आया हूँ? मैं हिंदू हूँ, लेकिन मैं क्यों आया हूँ यहाँ पे? क्योंकि जो लोग देश छोड़ के पाकिस्तान चले गए उनको आप नागरिकता देने की बात कर रहे हैं, और जो देश के लोग हैं, जो देश के नागरिक हैं, जो देश में 60 साल से रह रहे हैं, आप उनको कहते हैं कि उनको देश से एनआरसी से बाहर निकालेंगे। ये कौन सा कानून है मोदी जी, आप मुझे बता दीजिए। या यह कौन सा कानून है मोदी जी?
हिंदुस्तान के सियासतदानों की ये खास आदत है, जहां भीड़ दिखती है वहां वो पहुंच जाते हैं। जंतर मंतर में भी कई सियासतदान नजर आए। यहाँ पर हमें कई सियासतदान दिखे। सैकिया साहब मिले, कांग्रेस के विधायक हैं, नेता प्रतिपक्ष हैं असम में। बोले आए तो थे कोर्ट में दरख्वास्त देने, पर पता चला कि धरना चल रहा है तो आकर बैठ गए। यहाँ पर बैठे लोगों का ये कहना था कि हमें एनआरसी से समस्या नहीं, वो तो हमारे यहाँ हो गई, हमें सीएए से समस्या है। और सुनिए उनके तर्क।
ये हम लोग सुप्रीम कोर्ट में केस दाखिल करने के लिए आए थे और उसका तो सुनानी 22 को होगा आगामी। तो अभी मेरा साथी रूपज्योति बताया कि ये हमको जंतर मंतर में धरना प्रदर्शन करके जो अभी शहीद हुआ 5 हमारा यंग जवान जो आसाम का अभी पुलिस फायरिंग में, ये आंदोलन का मुताबिक उसको श्रद्धांजलि देना चाहिए। और यहाँ हम लोग 7 आवर्स 12 आवर्स जितना परमिशन होता है हंगर स्ट्राइक करेंगे। तो आज हम हंगर स्ट्राइक में बैठे हुए हैं, अभी भूख हड़ताल है हमारा CAB का सिटीजनशिप अमेंडमेंट आइन का खिलाफ।
सैकिया साहब, नॉर्थ इंडिया में कई लोग समझ नहीं पा रहे हैं कि नॉर्थ ईस्ट के लोग, असम के लोग, जो माइनॉरिटीज़ हैं तीन कंट्री के, जिनको इस एक्ट में रियायत दी गई है 11 साल से घटा के 5 साल और 2014 की डेडलाइन, अगर वो वहाँ सप्रेस्ड है, सरकार कह रही है कि हम उनको आने दे रहे हैं, तो असम विरोध क्यों कर रहा है? क्या आप लोगों को समझा पाएंगे?
बिल्कुल, पहला बात है, आप देखिए भारत का आइन का मुताबिक 1951 तक ही ये देश जब बंटवारा हुआ था तो नागरिकता 51 से पहले का है भारत में। अभी जब असम में एजिटेशन हुआ कि वोटर लिस्ट में बहुत ज़्यादा आदमी आ गया, तो एक आंदोलन हुआ था 79 में असम मूवमेंट, और उसका समझौता हुआ था 1985 में असम एकॉर्ड, राजीव गांधी जी उसको साइन किया था 15 अगस्त का सुबह। तो उसका मुताबिक हमने ऑलरेडी 20 साल एक्सेस जो विदेशी नागरिक है उसको ले लिया असम का अंदर। तो अभी दोबारा जो कानून आ रहा है ये अभी रिलीजन बेसिस पे नागरिकता दे रहे हैं और इसमें हमारा असम का ऊपर भी इसका असर पड़ेगा। और जो असम एकॉर्ड में ये समझौता हुआ, ये देखिए 71 तक ही हमारा लेना है। तो अभी अगर एक्सेस आदमी आ जाएगा तो हमारा एक स्मॉल कम्युनिटी है असम, तो इसका जो आपका रिलीजन लैंग्वेज का ऊपर मेनली लैंग्वेज आसामीज लैंग्वेज है और बाहर का आदमी का दूसरा लैंग्वेज होगा। जो अभी स्टेट रिऑर्गेनाइजेशन एक्ट है 1956, इसका मुताबिक जिस राज्य में ज़्यादा भाषा बोलने वाला था, जिस भाषा का तेलंगाना उसी सिस्टम हुआ था तेलुगु, तो ये केंद्र सरकार हमारा असम का नक्शा तोड़ सकते हैं, पहला बात। दूसरा बात, ये आसामीज सोसाइटी ये not based on religion, ये आसामीज भाषा का ऊपर है। अभी जब रिलीजन का बेसिस पे ले आएगा तो असम का जो अच्छा माहौल है ये माहौल बिगड़ जाएगा।
सियासतदान नंबर 2, शायर और कांग्रेस के नेता इमरान प्रतापगढ़ी।
उन्होंने एक लंबा मोनोलॉग दिया। ये थिएटर का शब्द है, इसको आप हिंदी में एकलाप समझ सकते हैं। और इस एकलाप में उनकी अमित शाह से, देश के गृह मंत्री से एक गुजारिश है।
हमारे एतराज़ सिर्फ इस बिल पर नहीं है, इस बिल के पीछे जो एक एजेंडा छुपा है, जो सरकार की मंशा है और जो इससे जुड़ा हुआ एनआरसी है, हमारे एतराज़ उन दोनों को जोड़ करके हैं। हमारा एतराज़ जब असम में आप एनआरसी लागू कर रहे थे और 19 लाख लोगों को आपने नागरिकता सर्टिफिकेट ना दे करके उन रजिस्टर से बाहर रखा हुआ था, तब से हमारा एतराज़ है। आप बताइए, आप अपने ही देश के नागरिकों को आप कहते थे कि कितने करोड़ घुसपैठिए हैं और इतना सर्च करने के बाद, इतना कुछ पैसा खर्च करने के बाद आप सिर्फ 19 लाख लोगों को निकाल पाए और उसके बाद भी आप कहते हैं कि अभी पूरा नहीं हुआ। सुप्रीम कोर्ट के भी उस पर एतराज़ात हैं, लोगों के एतराज़ात हैं। अब आप एक एक्ट लेकर के आए और आप कहते हैं कि एक्ट सिर्फ इसलिए है और उसमें आपने एक मजहब को अलग के लिए किनारे रख दिया। आपकी मंशा क्या है? हम कह रहे हैं कौन सा भाई बंटवारे के वक्त जो है यहाँ से मुसलमान गया, आया नहीं कोई, जो यहाँ रहा वो यहीं का है। अब ऐसे में आप एक मजहब के बुनियाद पर सीधे सीधे लाइन खींच रहे हैं। गृह मंत्री अगर इस देश का सीधे सीधे ये कहे मुसलमानों को छोड़ करके बाकी सबको नागरिकता देंगे, आप दे दीजिए, लेकिन कहिए तो मत इसको। हमारा एतराज इस बात पर है कि आप तो सीधे सीधे कह रहे हैं। आप देश का प्रधानमंत्री माइक से सीधे सीधे कह रहा है अपनी रैली में कि आप पोशाक से पहचानिए। आप, ये एक प्रधानमंत्री की भाषा है। अगर सब देश जो है पोशाक से पहचाना जाने लगे कि कौन दंगाई है, कौन अच्छे लोग हैं, तो आप इस भीड़ में बताइए ना कि कौन हिंदू है कौन मुसलमान है। नहीं पहचान, मैं खुद नहीं पहचान रहा हूं। मैं जहां जहां शामिल हो रहा हूं वहां मुझे लग रहा है कि मुझसे ज्यादा बड़ी तादाद में, मुसलमानों से ज्यादा बड़ी तादाद में हिंदू भाई इकट्ठा हैं। तो आप देश को मत बांटिए। 47 में बंट चुका, बड़ी कुर्बानियां हो चुकी, बड़े लोग मारे जा चुके, अब मत करिए ऐसा। देश को सुकून से रहने दीजिए।
सियासतदान नंबर 3, दिल्ली के 15 बरस तक मुख्यमंत्री रही शीला दीक्षित के पुत्र और पूर्व सांसद और कांग्रेस के नेता। जब हमने पूछा अभी भी कांग्रेस में, बोले हाँ फिलहाल तो हूँ और मजबूती से हूँ। संदीप दीक्षित। संदीप दीक्षित ने कहा कि हरफों की हेरा फेरी है, ड्राफ्ट की बात है, अधिकारियों को जो बताया जाता है वही वो लिख देते हैं, सवाल नियत का है।
जो इधर उधर के लोग हैं, जो चेंज होना चाहते हैं वो आते रहें, तो वो तो आते रहेंगे ना, उसमें इस बिल की क्या आवश्यकता थी? पहली चीज़ तो मैं ये जानना चाहूँगा। दूसरा, अगर आपके ये प्रावधान ऑलरेडी थे तो उन प्रावधानों में आप कई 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 जगहों पे होता है कि भाई 52 के पहले की जो सिचुएशन थी उसको हम काउंट करते हुए आप इन्हीं शब्दों को मुद्दों के साथ अगर आप जोड़ के लिखते तो कोई दिक्कत नहीं थी।
You think there's some issue with the drafting or the intent?
No, issue is with intent. कोई ड्राफ्टिंग की इशू नहीं है। ड्राफ्टिंग तो अधिकारी करते हैं, उस अधिकारी को आप जो अपना इंटेंट बताओगे वो वैसे ड्राफ्ट कर देगा।
हाँ
हिंदुस्तान में अधिकारी वैसे बिल्कुल निकम्मा है, लेकिन शब्दों में वो उसका खेल बिल्कुल तेज है।
जी,
वो शब्दों में कभी इधर उधर नहीं जाता है, क्योंकि शब्दों में ही जीता है।
हाँ।
उसके अलावा तो हिंदुस्तान का अधिकारी 70 साल से लूट ही रहा है ना, काम तो नहीं कर रहा।
तो उसकी तो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन मैं एक तो क्या हो गया, तो क्या हो गया, पार्ट ऑफ एस्टैब्लिशमेंट है तो क्या, तब तो और बेहतर से जानते हैं ना।
You are part of establishment and you are putting this allegation. जी
अगर एस्टैब्लिशमेंट होके भी मैं झूठ बोलूँ तो मतलब क्या, तो मैं यहाँ क्यों खड़ा हूँ?
जी।
यहाँ खड़े होने से कोई चुनाव तो जीतेंगे नहीं, यहाँ खड़े होके कोई आदमी नेता तो बन नहीं रहा है। यहाँ तो आदमी अपनी भावना व्यक्त करने आया ना, और उस भावना में भी नेतृत्व तो बच्चे कर रहे हैं, हम थोड़ी कर रहे हैं, हम तो बुड्ढे साथ में खड़े हैं केवल। अगर सिर्फ वो करना होता तो मैं यहाँ नहीं दिखता। इस्टेब्लिशमेंट में इनका केवल ये शुरुआत ये है कि यहाँ से लोग समझने लगे कि दुनिया भर के हिंदुओं का देश भारत है, हिंदुओं का देश भी भारत है, लेकिन और धर्मों का भी देश भारत है। लेकिन ये कहना चाहते हैं क्योंकि हिंदुओं का देश भारत है इसलिए भारत केवल हिंदुओं का है, ये केवल ये मैसेज देना चाहते हैं और उस मैसेज के लिए ये इस बिल पे अड़े हुए हैं। नहीं तो कोई भी सरकार जब जनता सड़क पर आती है इस तरीके की जिद में नहीं रहती है। और एक और बहुत बड़ी दिक्कत इस सरकार की हो गई है, कमज़ोर और नासमझ आदमी में ही अहंकार होता है। ये कमज़ोर सरकार भी है, नासमझ भी है और अहंकारी भी है।
एक आखिरी सवाल आपसे, क्योंकि फेब में Delhi में चुनाव है और आप अभी भी जिस पार्टी में हैं,
नहीं, मैं हूँ, मैं बड़े गर्व से कहता हूँ मैं कांग्रेसी हूँ।
कांग्रेस में हैं,
हाँ
कांग्रेस बहुत तैयार नहीं दिख रही है उस चुनाव को लेके, नेतृत्व परिवर्तन हो रहा है, मतलब जो एक शीला जी के ज़माने में था, 15 साल अनडिस्प्यूटेड।
देखिए, वो अलग बात थी, वो ठीक है मेरी माँ है, लेकिन वो एक अद्भुत नेता थी, अद्भुत नेत्री थी। और ठीक है 2013 में कुछ ऐसे माहौल बने और बातें आई, वो बात पलट गई, लेकिन वो अलग बात है। तो ये आसानी से समझ लेना कि शीला जी के जाने के बाद उनको आप रिप्लेस कर सकते हैं, उनको कोई पार्टी नहीं रिप्लेस कर सकती, कांग्रेस तो छोड़िए। लेकिन ठीक है, नया मौका आता है, नया नेतृत्व बनता है, जब उसके हाथ में मौका आएगा वो अपनी प्रतिभा दिखाएगी।
आज के The Lallantop show में इतना ही। बाकी जंतर मंतर पर हुई कवरेज को विस्तार से आप हमारी वेबसाइट पर, हमारे यूट्यूब चैनल पर देख सकते हैं। आखिरी में दो बातें कहूँगा। पहली बात, जो यहाँ के नौजवान थे जो एक क्रांतिकारी गीत के जरिए कह रहे थे, और अच्छी चीज़ ये थी कि फॉर अ चेंज इस क्रांतिकारी गीत में जोश से ज़्यादा तंज की गुंजाइश थी, क्योंकि बुजुर्ग कह गए हैं कि जब हुकूमत से लड़ना हो तो अपने हास्य को बचा कर रखना चाहिए। इन नौजवानों ने इस तर्क को माना है। आप इस गाने को सुनिएगा, पर उस गाने से पहले मैं आपको राम प्रसाद बिस्मिल की वसीयत का एक हिस्सा पढ़कर सुनाना चाहता हूं, क्योंकि आज ही के रोज़ वो और अशफाक शहीद हुए थे। जिस देश में 6 करोड़ इंसान अछूत समझे जाते हों, उस देश के बाशिंदों को आज़ाद बनने का अधिकार ही क्या है? इन्हें पर्याप्त शिक्षा प्राप्त कराने का प्रबंध हो और उनको सामाजिक अधिकारों में बराबरी मिले। इसी के साथ साथ स्त्रियों की दशा भी इतनी सुधारी जाए कि वो अपने आप को मनुष्य जाति का अंग समझने लगें, वो पैर की जूती और घर की गुड़िया न समझी जाएं।
अशफाक उल्ला खां भी अपनी वसीयत में साफ लिखते हैं, मैं अशफाक उल्ला खां हिंदुस्तान की ऐसी आज़ादी का ख्वाहिशमंद था जिसमें गरीब खुश और आराम से रहता हो और सब बराबर होते हों। खुदा मेरे बाद वो दिन जल्द लाए जबकि छतर मंजिल लखनऊ में अब्दुल्ला मिस्त्री लोको वर्कशॉप और धनिया किसान भी मिस्टर खलीकुजम्मा और जगत नारायण मुल्ला व राजा साहब महमूदाबाद के सामने कुर्सी पर बैठे हुए नज़र पड़े। आज मैं तो हर विदेशी हुकूमत को बुरा समझता हूँ और साथ ही साथ हिंदुस्तान की ऐसी जमहूरी सल्तनत को भी जिसमें कि कमज़ोरों का हक हक न समझा जाए या बाहम इम्तियाज़ व तफरीक रखकर हुकूमत के कवानीन बनाए जाएँ। और आखिरी में इनका एक शेर है जो आपको स्क्रीन पर नज़र आएगा, ये झगड़े और बखेड़े मेट कर आपस में मिल जाओ, अब बस तफरीक है तुम में ये हिंदू और मुसलमान की।
कंट्री आगे बढ़ता है, तुम सब का होता है, MA PhD करने से कुछ नहीं होता है।
बस तू तो याद रख तरक्की के चार सूत्र, गाय माता गौ का गोबर बाल मोदी गौ मूत्र।
बस तू तो याद रख तरक्की के चार सूत्र, गाय माता गौ का गोबर बाल मोदी गौमूत्र। बूम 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 बूम, मेरी बात तो सुनो।
बूम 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 बूम, Boom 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 boom, बूम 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 बूम,
जरा ध्यान से सुनो। अरे भाई ये सुनो। जरा ध्यान से सुनो।
दीनदयाल छेड़छाड़ योजना का नाम कर, रेप रेप कह के इनको अपना तू बदनाम कर।
दीनदयाल छेड़छाड़ योजना का नाम कर, रेप रेप कह के इनको अपना तू बदनाम कर।
चिन्मयानंद और सेंगर बाबू को ही जैसे देख ले, मंत्री जी जो चाहे कर ले उनका कहना ठीक रे। सेंगर बाबू को जैसे देख ले, मंत्री जी जो चाहे कर दे उनका कहना ठीक रे। बूम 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 बूम, बूम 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 बूम, बूम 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 बूम, बूम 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 बूम,
मेरी बात तो सुनो। जरा ध्यान से सुनो। अरे भाई ये सुनो। जरा ध्यान से सुनो।
आज के The Lallantop show में इतना ही। अपना, अपनों का, अपने मुल्क का और अपनी चेतना का भरपूर ख्याल रखिए।